गुड आफ्टरनून आप सभी स्टूडेंट्स को एक बार फिर से ROHAN STUDYPOINT में आप सभी का वेलकम। मैं रोहन आपके साथ। आप सब रेडी हो आई होप क्लास लेने के लिए, ना कि सोने के लिए। शुरू करते हैं आज की जीके सीरीज का पार्ट फिफ्थ, क्वेश्चन नंबर 51 से लेकर क्वेश्चन नंबर 62 तक आज हम इस वीडियो के अंदर डिस्कशन करेंगे। इसके अलावा हमारी संविधान सीरीज को भी चेकआउट करें और हमारी जो चैनल है उसको खूब सपोर्ट एंड सब्सक्राइब कर लीजिए। आइए शुरू करते हैं GK SERIES PART 5।
शुरू करते हैं पार्ट फिफ्थ GK SERIES का। Question number 51, what is the full form of RBI? RBI का पूरा नाम क्या है? Option number A reliable bank of India, option number B reserve bank of India, option number C right book of India, option number D report book of India. इसका राइट आंसर है option number B reserve bank of India. ये एक ऐसा बैंक है जो पैसे छापने का काम करता है, ठीक है, और हमारे पैसे से रिलेटेड सारी प्रॉब्लम को सॉल्व करता है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 52, what is the capital of Madhya Pradesh? Madhya Pradesh की राजधानी क्या है? मध्य प्रदेश इंडिया का सेंट्रल स्टेट है, आपको पता होगा, जिसे हार्ट ऑफ इंडिया भी कहा जाता है। तो option number A Bhopal, option number B Indore, option number C Meerut, option number D Raipur. इसका राइट आंसर है option number A Bhopal. Bhopal जो है मध्य प्रदेश की राजधानी है। Next question, question number 53, how many neighbour countries of India? Bharat के कुल कितने पड़ोसी देश हैं? Option number A 5, option number B 10, option number C 8, option number D 7। तो इसका राइट आंसर है option number C 8। Total Bharat के 8 पड़ोसी देश हैं। कहीं कहीं आपको ये 7 भी देखने को मिल सकता है, लेकिन यहाँ पर आप सिर्फ 8 ही रखेंगे क्योंकि 8 जो है इसका राइट आंसर होगा। अब कौन कौन से भारत के पड़ोसी देश हैं उसकी एक लिस्ट दे रखी है, देखो सामने, ठीक है। First Pakistan, second Afghanistan, third China, fourth Nepal, fifth Bhutan, sixth Myanmar, seventh Bangladesh, eighth Sri Lanka. ये कुल 8 जो है पड़ोसी देश है भारत के, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 54, which country share longest boundary with India as a border line? Option number A Pakistan, option number B China, option number C Bangladesh, option number D Myanmar. तो इसका राइट आंसर है option number C Bangladesh. Bangladesh के साथ भारत सबसे ज्यादा बाउंड्री शेयर करता है। अब कई लोगों को यहाँ पाकिस्तान और चाइना लग रहा था, लेकिन ऐसा नहीं है, वो लॉन्गेस्ट बाउंड्री उनकी नहीं है, ठीक है। बांग्लादेश की सबसे ज्यादा बाउंड्री लगती है इंडिया के साथ। आइए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 55, which country share smallest boundary with India as a border line? ऐसा कौन सा देश है जो भारत के साथ सबसे कम अपनी जो सीमा है वो साझा करता है? Option number A Afghanistan, option number B Nepal, option number C Bhutan, option number D Sri Lanka. इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए अफगानिस्तान, जिसकी भारत के साथ सबसे कम सीमा लगती है। कई लोगों को यहाँ भूटान और नेपाल लग रहे थे, लेकिन ऐसा नहीं है, ओके।
हिम्मत रखो, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Question number 56, where is sun temple located? सूर्य मंदिर कहाँ स्थित है जो कि हिंदू टेम्पल है? Option number A Jaipur, option number B Konark, option number C Bhubaneswar, option number D Udaipur. इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी कोणार्क में जो सन टेम्पल है वह लोकेटेड है। Next question, question number 57, which animal is now as the ship of the desert? किसे रेगिस्तान का जहाज कहा जाता है? Option number A elephant, option number B camel, option number C horse, option number D none, यानी इनमें से कोई नहीं। तो ऑप्शन नंबर ए जो एलिफेंट है वो तो होगा नहीं, क्योंकि हाथी को तुम चला नहीं सकते, ठीक है, जो घोड़ा है उसको भी नहीं चला सकते। तो ऑप्शन नंबर जो बी है कैमल, ठीक है, ऊंट जो बिना पानी पिए 10 दिन तक रेगिस्तान में चल सकता है, ठीक है, वही इसका राइट आंसर है। तो कैमल इसका राइट आंसर होगा। Next question, question number 58, national symbol of India is, Bharat का राष्ट्रीय चिन्ह कौन सा है? Option number A tiger, option number B Ashoka lion, option number C Ashoka Chakra, option number D lotus. इसका राइट आंसर है option number B Ashoka lion, जो कि भारत का राष्ट्रीय चिन्ह है। जैसा कि आप इमेज में देख सकते हैं, साइड इमेज पर देखिए, ये आपको कई भारतीय नोटों पर देखने को मिल जाएगा, हमारी भारत सरकार के जो कई गाड़ियां उन पर देखने को मिल जाएगा, ठीक है, भारत का राष्ट्रीय चिन्ह है ये। आइए और आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 59, how many islands in Andaman and Nicobar. आपको बता दूं सबसे पहले अंडमान एंड निकोबार हमारे देश की एक यूनियन टेरिटरी है, उसके अंदर पूछा है कि कुल कितने आइलैंड्स हैं। Option number A 800, option number B 532, option number C 572, option number D 866। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी 572 आइलैंड्स अंडमान एंड निकोबार के अंदर। अब एक ऐसा क्वेश्चन जो बचपन से हमारे दिमाग में घूम रहा है, question number 60, how many countries in world, पूरे विश्व में कुल कितने देश हैं? ठीक है, ये क्वेश्चन बचपन से हमारे दिमाग में घूम रहा है और हमें इसका जवाब मिला नहीं, लेकिन अब मिल जाएगा आपको। ठीक है, option number A 500, option number B 195, option number C 245, option number D 115। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी 195, यानी कुल एक सौ पचानवे देश हैं इस पूरे विश्व में। और ये वो देश हैं जो रजिस्टर्ड हैं सिर्फ, ठीक है, ऐसे काफी देश हैं जो रजिस्टर्ड नहीं है, ठीक है, जो 200 प्लस भी है, ठीक है। फिर से एक और ऐसा ही क्वेश्चन बचपन का, question number 61, largest country of world in area, पूरे विश्व का सबसे बड़ा देश कौन सा है मम्मी, क्षेत्रफल की दृष्टि के अनुसार? Option number A China, option number B America, option number C Africa, option number D Russia. जब भी कोई पूछता था तो सब अमेरिका बोलते थे, लेकिन अमेरिका नहीं है, ध्यान रखना। इसका राइट आंसर होगा option number D Russia. Russia पूरे विश्व का सबसे बड़ा देश है, ठीक है, क्षेत्रफल की दृष्टि के अनुसार।
Next and final question, question number 62, smallest country of world in area is, पूरे विश्व का सबसे छोटा देश कौन सा है क्षेत्रफल की दृष्टि के अनुसार? अब देखो, सबसे दिमाग में आपने एक चीज नोटिस की, हमारे ख्याल में सपनों में बड़ा ही आता था कि हाँ भाई बड़ा देश कौन सा, कभी ये क्वेश्चन क्यों नहीं आया कि सबसे छोटा देश कौन सा है, नहीं आया तो अब आ गया। चलो जानते हैं इसका उत्तर। Option number A Germany, option number B Pakistan, option number C Bhutan, option number D Vatican City. इसका राइट आंसर है option number D Vatican City. कुछ लोग तो पाकिस्तान का अभी भी सोच ही रहे हैं कि पाकिस्तान होगा, नहीं है पाकिस्तान। ओके, इसी के साथ आज के हमारे क्वेश्चंस कंप्लीट होते हैं। नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे क्वेश्चन नंबर 63 से लेकर क्वेश्चन नंबर 75 तक, जो कि रहेगा पार्ट सिक्स। और यूं ही हमारी सीरीज से जुड़े रहें। अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो और यूं ही हंसते खेलते हम पढ़ते रहेंगे, GK SERIES को कंप्लीट करते रहेंगे। मिलेंगे एक नई वीडियो में, धन्यवाद।